भाइग्या बहनी राम राम विलेज़ फूट लाइव इस्टाइल चैनल में आप सभी का स्वागत है तो मैंने चलती हूँ सबसे पहले दखिए उर्दिक अदाल भीगोंगी तो मैं सबस्तों बने रहिएगा अच्छा लग अगर वेडियो को लाइक से और कमेंट करना मैं चल सबस्क्राइब निकल देंगे और इसमें पानी डालेंगे उर्दिक दाल मैंने दो तिन पानी अच्छे से दूलेंगे जो इसका छिल्का है और निकल जाएगा देखिए बहुसी अच्छे से लगे निकल लेगा यहां किस साइट से तो तो देखिया दीदि हमारी शिल्का लैसुन का उसको अ डाक रख लेती हैं उसके बाद सिलबटे से उर्दिक दाल पीशेंगे गी इसको एक ठालीब रख लेंगे उसमें छाचानक रखेंगे जो पानी नहीं जाएगा तो गीला हमारी पीठी नहीं होगी अब देखें सिल्वट्टे से मैं उर्धी का दाल पीज लेती हूँ नमक लगा लेती हूँ नमक लगाने से ज़की जाज जागा बहुत अच्छे से साफ हो जाएगा तो मने अच्छे से घुमाते हुए लगा लेती हूँ अच्छे से जबागा जाएगा का निर्फे लाएगा लेती हूँ तो हीं में ने थखें थोड़ा सा हीं लिया थोड़ा सा थोड़ा सा मैं पाने डाल देती हूं फूलने के लिए डाल बचिया दीधी हमारी पीस रही है उसके आधा को त्यार कलेती दोस्तों आज मैं बते हैं ये लगे चमश नम्द और थोड़ा सा गेहु का अठा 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 इसको रखे देती हूं तो मैं अच्छे से आठा गूथ लेती हूं मैं अठाए चावल का अठा लिया हुगा है तो तो आज हमारे सब घएंगी खाये हैं बहुत लोग भरा भी बोलते हैं तो हमारे क्या गोईटा बोलते हैं देखी में दीदी मसाला वारे समगरी के तयाल कर रहे हैं आपा को अच्छे से गुथ लेते हैं तो आपा मैंने बहुत अच्छे दखे गुथ लिया है इसको दस मिनट अब आपा को ढख के रखोंगी तो बीच बीच में हम लोग गोठा बना के खाते रहते हैं देखे जो बमार दीदी आती है तो बहुत अच्छा लगता हैं अब खाने में बहुत सी टेश्री लगता है इंग डालने पर तो अब इसी सिर्वट्टे पे डाल को हम अच्छी से रख लेंगे पीसा हुगा पीठी इसमें डाला के थोड़ा सा धनिया पाउडर थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डाल देती हूँ अच्छी सब में लाएंगे अच्छी टेश्की में बनाते खाते हैं बहुत ही टेश्टी लगता है खाने में तो चारो सायड दखें हाथ से घुमाते हुए मैं साश्क को तेल लगा देती हूँ इसमें पानी को अच्छी से खाउल रहा है अब इसमें हम गोठा बाना के इसमें डालूंगी तो इसमें चोड़ा चोड़ा इसको हम लोई को तोड़ेंगे तो आप बड़ा-छोटा बना सकते हैं तो देखिए मैं इसी साइज के बना रही हूं कि हार्ग सारे इसको थोड़ा-थोड़ा दबाते ही बड़ा करेंगे फालका साइज में नमक लगा देते हैं तो दोनों हाँ से देखिए आइसे मैं हलके हाँ से इसको दबाएंगे तो देखिए पहला हमारा गोठा बनके रेडी हो गया है अब इसे हम उबलते हुए इसमें डालेंगे यह अब फटाफट अओ नहीं दोनों हो मिलके रेडी की लेति हुए इसमे वीच रखते जाओंगी अब दोनों वाथ से देखिए इसमें तबाते हुए अब फटाफट इसमें उबलने क्लिए मैं डाल देते हुए कि महां खुला रसदीगी ने खुबढ़िया में पाइज जाएगी उबल के पक्रियाद मैं बना लेती हूँ दोस्तों आज लोग पास गये बहुत हेचे समारा पख जाएगा इसमें हल्का अब हम शेक तर लेती हूँ तो आप लोग आए पास से में दिखाऊंगी बहुत हेचे सर्क्रियाद मैं बना लेती हूँ पुबल रहा है दिमी दिमी आज में अब कर देंगे इसके और दस मिनट तक और पकाएंगे अब देखें काफी टाइट हो चुका है मैं दिखा देती हूं देखें काफी टाइट हो चुका है देखें काफी टाइट हो चुका है देखें कम वेजने लग भी नहीं रहा है जाएगा तब हमारी पनबुटी बोलती है कि पान इमें पकता है और इसमें देखे फाल नहीं लगता है थाम लोग ऐसे बना के खाते हैं ठंदा हो जाएगा तभी सब लोग खाएंगे तभी देखिए बाफ निकल रहा है अब गर्मा गर्में ठाली में तो देखें तभा पे आउम मामफाली का चट्नी बनायेंगी तो अच्छा पहले बुणेंगी तो देखें गोट्षान साथ हम लोग मामफाली का चटनी बनायेंगे अब देखें दीदि हमारी मामफाली बून रहा है तब आप वंठाक्व माँख सब अच्छा Button नदा कर लेती तो चटनी बनाने के लिए माने देखिए में टमाटा को काड़ लेती हूँ तो देखिए दीदी हमारी इसको ममफली जो छिलका है बाहर निकाल दी है आज एक दो हैस में तो इसको हम अच्छे से रखे इसको चटनी बना लेती हूँ तो आईसे हम चटनी चीज को उठा लेती हूँ तो देखिए बहुत हैं इची से फटा हुआ है टेस्टाली में हम निकाल लेती हूं लाँ हम अई तो मैंने दखे खाने के लिए गोइठाक साथ ना बनाया है तेमाटर और ममफली का चटनी जबादा देखा नीमक मुझे उसाहिए किल्ची दाल जबाओ उसना धार रहाओ जबाँ है अश्यूर का खौ़नाया है टो ही जबा धिर टेंगे शुर॥ और रहन नीमक रहाओ कियोगा जानगा जबाँा इलि मो भीड़िया है चाही पांदगाए मैं मुका घॉजू तुश्षी देखेए राइन पी रही है और अच्छावल है दोस्तों डॉस्तों आज के दिए अच्छावक लाइक करना सेर करना कवेंट करना मैं फिल मीलेंगी एक नइट नए वेडियो के संग सब तक लिए राम राम